हेलो एवरिवन वेलकम अगें टू लंड़े देतिमन तो देखिए हम लोग कर रहे हैं क्लास नाइन्थ राजिस्थान का सोतंतरता अंदोलन एवं सौरे परंप्रा आपकी बुक है ये नई वाली बुक है आपकी और इसमें हमने चार चप्टर के कोशन आंसर कर लिये हैं उनक स्थापना है वो 28 दिसंबर 1885 को हुई बॉम्बे के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महा विद्याले में हुई नेक्स्ट देखें कोशन नमबर टू राजिस्थान सेवा संग की स्थापना कहां पर की गई तो ये जो स्थापना है वो वर्दा में हुई विजे सिंग पतिक ने की और राम नरायन चौधरी और हर भाई केंकर के योगदान से की ठीक है तो यहां पर तीन कोशन बन रहे हैं आपके एक तो राजिस्थान सेवा संग की स्थापना कहां पर हुई वर्दा में हुई कभ हुई 1919 में किसने की विजे सिंग पतिक ने की किसके सहयोग से राम नरायन चौधरी और हर भाई केंकर के योगदान से असहयोग आंदोलन के दोरान किसने अपनी राय बहादूर के उपादी लोटा दी तो जमनालाल बजाज ने अपनी राय बहादूर के उपादी जो है वो लोट प्रथम विश्वयुद्ध के दौरान राजिस्थान के किस राजा को जर्मनी से संदी वारता के लिए भारत का प्रतिनिदित्व करने के लिए पैरिस भीजा गया तो वह थे महाराजा गंगा सिंग। ब्रिटिस प्रशाशकों ने किसे बॉल शेवे किया विपलववादी कहा तो यह विजे सिंग पतिक को कहा अखिल भारतिय देसी लोग परिशत की स्थापना कब की गई तो 1922 सीश्वी में की गई ठीक है फिर देखें कोशन 7 है राजिस्थान में सर्व प्रथम प्रजाम कहां पर की गई तो देखें इस्थापना जो है जैपूर में की गई सबसे पहले प्रजाम अंडल की 1931 में और इसने राजनीती में प्रवेश किया 1938 में अब देखें जो प्रजाम अंडल का टॉपिक है यह आपको सभी बुक्स में अलग-अलग इसके जो सन है वो आपको अ NCRT की उठा लें तो यहां पर बच्चों को confusion रहता है यहां पर मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से जो है यहां पर जो सही आपकी सन है वो ही आपकी लिखी है चाहे वो जैपूर प्रजाम अंडल हो मारवार प्रजाम अंडल हो मेवार प्रजाम अंडल हो ठीक है तो इसी को सही मानना है 1931 में जैपुर में जो है सबसे पहले प्रजामंडल की स्थापना की गई मारवार प्रजामंडल की स्थापना कब होई तो यह 1934 इस्वी में होई कब होई 1934 इस्वी में होई कोटा में प्रजामंडल की स्थापना कब की गई तो यह 1949 इस्वी में की गई आपको 1938 मिलेगा लेकिन आपको याद रखना है कि कोटा में प्रजामंडल की स्थापना 1949 में हुई शिरोही लोग परिशत की स्थापना कहां पर की गई शिरोही लोग परिशत की स्थापना कहां पर की गई तो यह 1933 सीषवी में बंबई में की गई जैपूर प्रजामंडल की सर्व परतम स्थापना जो है वो कब और किसके द्वारा की गई जैपूर प्रजामंडल की स्थापना जो है वो कब की गई और किसके द्वारा की गई तो 1931 इसवी में सबसे पहले प्रजामंडल की स्थापना जैपुर में होती है और करपूर चंद पाटनी के द्वारा ये जो स्थापना है वो की गई जैपुर प्रजामंडल की पुनर स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो इस्थापना 1931 में जैपुर में हुई उसके बाद दुबारा से जो इसकी स्थापना की गई 1936 में की गई जमना लाल बजाज के दौरा जैपुर प्रजामंडल इस्थापना का उदेश्य क्या था जैपुर प्रजामंडल की जो इस्थापना हुई उसका उदेश्य क्या था तो इसका उदेश्य सा था समाज सुधार करना और खादी का प्रचार करना जैपुर प्रजामंडल में मुख्य महिला परचारक कौन थी तो यहां दुर्गा देवी दत और जानकी देवी बजाज जमनालाल बजाज की जो पतनी थी जानकी देवी बजाज तो यह जैपुर प्रजामंडल में मुख्य महिला परचारक रही बुंदी परजामंडल की इस्थापना कब और किसके दोरा की गई, तो 1931 में कांती लाल के दोरा और नित्यानंद के दोरा जो है बुंदी परजामंडल के सापना की जाती है 1931 में बुंदी प्रजामंडल का राजिस्थान संग में विले कब हुआ बुंदी प्रजामंडल का राजिस्थान संग में विले कब हुआ तो 25 मार्च 1948 को बुंदी प्रजामंडल का राजिस्थान संग में विले हुआ मारवाड प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई मारवाड प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो स्थापना जो है 1934 में हुई जै नरायन व्यास की द्वारा ठीक है और इसमें जो अध्यक्ष बने वो भमर लाल सराफ बने बीका नेर प्रजाम अंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो यह 1936 में मगा राम वैद के द्वारा की गई और इसकी स्थापना जो कहां होती है कोलकाता में होती है 1936 में मगा राम वैद के द्वारा बीका नेर प्रजाम अंडल की स्थापना जो है वह है कहां होती है कोलकाता में धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई 1938 में कृष्णदत पालीवाल और ज्वाला प्रशाद जग्यासु के द्वारा की गई ज्वाला प्रशाद जग्यासु का नाम जो है वो इसमें बहुत important है धौलपुर प्रजामंडल में तो धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना जो है 1938 में हुई क्रश्न दत्पालिवाल और ज्वाला प्रचाज जग्यासू के द्वारा ठीक है प्रजाम अंडल का जो टॉपिक है आपका फस्ट ग्रेड, सैकिंड ग्रेड, आरेस, रीट, सबी जगे है आपका तो एक कुश्यन तो आपका एक्जाम में आपको देहने को मिलेगा ही मेवाड प्रजाम अंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो यह 24 अप्रेल 1938 में मानिक के लाल वर्मा द्वारा की गई ठीक है और इसका जो प्रथम अधिविशन हुआ वह है उदेपुर में हुआ मेवाड प्रजाम अंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे मेवाड प्रजाम अंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे तो यहां अध्यक्ष थे बलवंत सिंग महता ठीक है मानिक के लाल वर्मा इस्थापन करता है मेवाड प्रजाम अंडल के और अध्यक्ष करता है बलवंत सि महता भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई और किसके द्वारा की गई तो यह किसनलाल जोसी के द्वारा की गई जो की इंपोर्टेंट नाम है भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना में और मास इनके द्वारा शाहपुरा प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो 1938 में ही रमेश चंदर ओजहा और लादूराम व्यास इनके द्वारा शाहपुरा प्रजामंडल की स्थापना की गई यहां पर रमेश चंदर ओजहा का नाम जो है वो है अलवर प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो हरी नारायन शर्मा के द्वारा अलवर प्रजामंडल की स्थापना की गई 1938 में ठीके और इनके सहयोगी थे कुझ विहारी मोदी करोली प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो करोली प्रजामंडल की स्थापना तरलोग चंद माथुर के द्वारा की जाती है 1949 इसवी में करोली प्रजामंडल की स्थापना जो है वो कब की गई 1949 म कि गई तरलोष चंद माथुर के द्वारा याद कैसे करना है जो भी सन आपकी एक जैसी है 1949 में किस-kis प्रजामंडल के स्थापना होती है उनको आप स्थेक्वेंस में लिख लें एक लाइन में लिख लें ठीक है 1931 में कौन से प्रजामनडल की स्थापना होती है वो आप लिख ले इस तरीके से आप इनको याद रख पाएंगे कोटा प्रजामनडल की इस्थापना कब और किसके द्वारा की गई कोटा प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो कोटा प्रजामंडल की स्थापना जो है वो अभिन हरी और नेनुराम शर्मा के द्वारा की गई 1949 इस्वी में शिरोही प्रजामंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई शिरोही प्रजामंडल की स्थापना कब की गई 1949 में ही की गई गोकुल भाई भट के सहयोग से जो है शिरोही प्रजामंडल की स्थापना की जाती है और इन्हे जो है राजेश्थान के गांदी कहा जाता है किसे गोकुल भाई भट को कुशलगड प्रजाम अंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई तो Bridण लल निगम के द्वारा की जाती है 1942 इसवी में बांसवड़ा प्रजाम अंडल की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई बांसवड़ा प्रजाम अंडल की गई तो 1946 में मांगी लाल भव्य और कनहिया लाल मित्तल के द्वारा जाला वार प्रजाम अंडल की स्थापना की जाती है तो आज हम यहीं तक करेंगे जहां पर प्रजाम अंडल की स्थापन करता ठीक है और कब इस्थापना की गई यह सब चीजें जो है वो आप याद रखेंगे और जो यहां सन है इसी को आप सही मानेंगे तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू